Hello students and welcome to our YouTube channel Delhi Institute For Civil Services. My name is Nikhil Saini and I am in front of you with another video lecture. हम इस सीरीज के अंदर डिस्कस कर रहे हैं सोशल इश्यूज के बारे में, indian society के बारे में। हम बहुत सारी चीज़ों के बारे में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अगर अभी तक आपने वो वीडियो लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो पहले जाइए और उन सब वीडियो लेक्चर्स को देखिए। तो आज का हमारा टॉपिक होने वाला है Dalit Movement. हम Dalit Movement के बारे में बात करेंगे कि किस तरीके से ये सारी चीज़ें अनफोल्ड हुई, पहले किस तरीके के मूवमेंट्स हुआ करते थे और बाद में किस तरीके के मूवमेंट्स आए, उन सारी चीज़ों के बारे में हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले इसके कुछ बेसिक प्रिंसिपल समझ लेते हैं, तो ये कहां से ये सारी चीजें आई हमारे सामने उसके बारे में समझ लेते हैं। तो सबसे पहले हम समझते हैं वर्ण व्यवस्था। वर्ण, इसे चतुर्वर्ण भी बोला जाता है। चतुर्वर्ण व्यवस्था, चार वर्ण यहां पे बताए गए हैं। कौन कौन से? ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। ब्राह्मण जो है वो प्रीस्ट क्लास, मतलब पूजा पाठ करने वाली क्लास, और इसी के साथ साथ जो इंपॉर्टेंट पोस्ट हुआ करती थी वो भी इन्हीं के पास हुआ करती थी। ठीक है, जितने भी ऑफिशियल पोस्ट हुआ करती थी मेजॉरिटी ये होल्ड करते थे। क्षत्रिय क्लास, वॉरियर क्लास, या तो ये किंग्स हुआ करते थे या ये वॉरियर्स हुआ करते थे। इनका काम क्या था? प्रोटेक्शन देना, स्टेट के अंदर जितने भी लोग रह रहे हैं उन्हें प्रोटेक्शन देना, स्टेट की टेरिटरी को प्रोटेक्ट करना। वैश्य, वैश्य का काम यह था कि स्टेट के लिए पैसा इकट्ठा करना, सोसाइटी के लिए पैसा इकट्ठा करना। ये क्या करते थे? ये ट्रेड करते थे, व्यापार करते थे और उसके थ्रू पैसा आता था। शूद्राज, फार्म के अंदर वर्क हो गए, अनस्किल्ड लेबर हो गया, ये जितनी भी तरीके के काम होते थे ये शूद्राज करते थे, है ना। आर्टिस्ट हो गए, ये सारे शूद्राज के कैटेगरी के अंदर आते थे। तो ये सारी चीजें यहां पे बताई गई। इसके अलावा एक और सेक्शन हुआ करता था जिसे माना जाता था आउटकास्ट, that is dalits, untouchable. ये यहाँ पे बेसिक एक वर्ण व्यवस्था का सिस्टम है। बट जब हम कास्ट की बात करते हैं तो कास्ट सिस्टम सिर्फ इतना ही नहीं है। कास्ट सिस्टम को समझने के लिए हमें डिफरेंस समझना पड़ेगा वर्ण के अंदर और जाति के अंदर। ठीक, अगर हम कास्ट सिस्टम को देखें तो वो इतना सिंप्लीफाइड नहीं है। कास्ट सिस्टम के अंदर क्या है? चार वर्ण, ठीक, और इन हर एक वर्ण के अंदर क्या है? न्यूमरस जातिस, सेवरल जातिस।
मतलब आपने कहीं ना कहीं देखा होगा ये चीजें लोग आमतौर पे भी बात करते हैं तो वो भी बताते हैं कि अच्छा तुम ब्राह्मण हो तो ब्राह्मण के अंदर भी वो पांच छह कैटेगरी बता देते हैं, क्षत्रिय हैं क्षत्रिय के अंदर भी पांच छह कैटेगरी बता देते हैं, शूद्रास की बात करें तो उसके अंदर भी अलग अलग कैटेगरीज वो बता देते हैं। तो एक वर्ण होता है और उसके नीचे अलग अलग जाति होती है। तो इस तरीके का यहाँ पे सिस्टम है। तो इसे हम क्या कहते हैं, कास्ट कहते हैं, ठीक है, जाति कहते हैं। तो ये पूरा सिस्टम इस तरीके से बनता है। अब इसके अंदर इंपॉर्टेंट नोट करने वाली बात यह है कि जो आउटकास्ट बताए गए उन्हें बोला गया अवर्णास, मतलब ये कास्ट सिस्टम जो वर्ण व्यवस्था है उससे बाहर इन्हें रखा गया, उसके अंदर इनको इंक्लूड नहीं किया गया। और माना जाता था that these people are polluting in nature, ये पॉल्यूट कर देंगे अगर आप इनके टच में आए, अगर आपने इनके साथ खाना खाया या फिर किसी भी तरीके का संबंध रखा। So these people were considered as polluting, ठीक है। इन्हें माना जाता था अनटचेबल्स। इन्हीं के लिए अलग अलग नाम दिए। अगर हम गवर्नमेंट की बात करें तो गवर्नमेंट इन्हें किस नाम से जानती है, एससीस। अगर हम ज्योतिबा फुले के नामकरण की बात करें तो ज्योतिबा फुले ने क्या नाम दिया, ज्योतिबा फुले ने इन्हें कहा दलित। महात्मा गांधी की बात अगर हम करें तो महात्मा गांधी ने इन्हें कहा हरिजन, हरि के जन। तो ये सारी चीजें आप जो है नोटिस कर पाएंगे कि इस इस तरीके से ये सारी चीजें अनफोल्ड हुई। तो मूवमेंट सामने आना तो लाजमी था। इनकी डिमांड थी कि इन्हें डिमांड क्या थी इनकी, इनको एक तो पहली चीज नो अनटचेबिलिटी, दूसरा इक्वालिटी। साहब आप खुद समझिए, किसी इंसान को उसके जन्म के ऊपर अगर इस तरीके से अलग थलग कर दिया जाए कि हम आपको साथ नहीं बैठाएंगे, हम आपको साथ में खाना नहीं खिलाएंगे, क्या कभी उसके मन में ऐसा विचार नहीं आता होगा कि ऐसा तो मैंने क्या कर दिया, ऐसी तो मैंने कौन सी चीज कर दी जिसकी वजह से ये लोग मुझे साथ नहीं बैठा रहे। इंसान इंसान की तरह है, सब बराबर हैं और सब इक्वालिटी चाहते हैं। तो इन सब कारणों की वजह से ये जो चीजें हमने देखी कि उन्हें पॉल्यूटिंग कंसीडर किया जाता था, अछूत कंसीडर किया जाता था, अनटचेबल कंसीडर किया जाता था, इसलिए अराइज हुआ Dalit Movement. Dalit Movement सामने आया और इस चीज को वो लोग काउंटर करने लग गए। किस तरीके से Dalit Movement अनफोल्ड हुआ, क्या क्या स्टेजेस रही Dalit Movement की, उसको हम आगे पढ़ते हैं।
सो, अगर हम Dalit Movement की बात करें तो Dalit Movement के अलग-अलग जो है टाइप्स दिए गए हैं और बोल सकते हैं फेजेस दिए गए हैं बाय जी शाह। इन्होंने क्लासिफाई किया इसे अलग-अलग फॉर्मेट के अंदर। तो सबसे पहला क्लासिफिकेशन अगर हम कोई देखते हैं स्टार्टिंग में, वो है रिफॉर्मेटिव, मतलब रिफॉर्म करने की उन्होंने कोशिश करी। इसके अंदर दो तरीके के मूवमेंट आए, तो उसमें हम सबसे पहले पढ़ते हैं Bhakti movement. Bhakti movement was the earliest phase जिसके अंदर ये सारी घटनाएं चालू हुई, रिफॉर्म्स मूवमेंट चालू हुए। तो उन सारी चीजों के बारे में हम डिस्कस करते हैं। भक्ति के अंदर दो सेक्शन, एक सगुनास और दूसरे निर्गुणास। सगुनास क्या बोलते थे? सगुनास का कहना यह था कि सारी कास्ट जितनी भी हैं वो सारी इक्वल हैं, उनमें कोई भी तरीके का डिफरेंशिएशन नहीं है। आप किसी एक जाति के साथ क्या है भेदभाव नहीं कर सकते, सारी जातियां बराबर हैं, सबके अधिकार बराबर हैं, सब एक तरीके की हैं, किसी में कोई भी तरीके का भेदभाव नहीं होना चाहिए। तो अगर इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करें तो आप ये चीज समझ पा रहे हैं कि इन्होंने जाति को रिकॉग्नाइज तो किया, जो सोशल ऑर्डर था उसे रिकॉग्नाइज तो किया, बट उसके अंदर जो हम बोल सकते हैं एक तरीके से करप्ट प्रैक्टिस हो रही थी उसको इन्होंने मानने से मना कर दिया। इन्होंने कहा कि सारी कास्ट इक्वल है। दूसरा आया सामने निर्गुणास, इसको लीड किसने किया? कबीर एंड रविदास जी, इन्होंने इसे लीड किया। तो आप यहां पे ये चीज देख पाएंगे कि निर्गुणास कहते हैं नो कास्ट सिस्टम, इन्होंने कास्ट सिस्टम को डिस्क्रेडिट कर दिया, मानने से मना कर दिया कि कास्ट सिस्टम जैसी किसी भी चीज में हम नहीं मानते। ये चीज इन्होंने सामने रखी। दूसरी चीज इन्होंने कही कि हम किसके अंदर मानते हैं, तो फॉर्मलेस यूनिवर्सल गॉड। हम किस चीज में मानते हैं? Formless universal god. ये चीज उन्होंने सामने रखी कि हम किसी मूर्ति पूजा वगैरह में नहीं मानते, हम ऐसे एक परमात्मा में मानते हैं जिसका कोई भी आकार नहीं है, जिसकी कोई भी फॉर्म नहीं। इसके बाद में दूसरा मूवमेंट आया जो रहा नियो वैदांतिक मूवमेंट। दूसरे मूवमेंट का नाम क्या था? नियो इसमें दो ऑर्गेनाइजेशन जो है वो काफी ज्यादा एक्टिव रहे। सबसे पहला आर्य समाज, दूसरा रहा ब्रह्मो समाज। ये दो ऑर्गेनाइजेशन काफी ज्यादा एक्टिव रहे, जिसके अंदर हमारा प्राइम फोकस रहेगा आर्य समाज के ऊपर। आर्य समाज ने क्या अपना एक वो स्लोगन दिया था दयानंद सरस्वती ने, बैक टू वेदास। इसके अंदर यह बात कही दयानंद सरस्वती ने कि किसी भी तरीके से ना कास्ट सिस्टम ये कहता है कि अनटचेबिलिटी होनी चाहिए, ना वेदास ये कहते हैं कि अनटचेबिलिटी होनी चाहिए। उन्होंने कास्ट का जो ऑर्डर था उसे तो एक्सेप्ट किया, पर उनका कहना यह था कि वेदास के अंदर ये चीज नहीं दी गई, हम प्योरीफाई करेंगे, जिस तरीके का हमारा सिस्टम था उसी तरीके के सिस्टम में हम वापस चीजों को लेके जाएंगे। तो ये रहा नियो वेदांतिक मूवमेंट। ठीक, अब यहां पे इंपॉर्टेंट नोट करने वाली चीज ये है कि यहां पे किसी भी तरीके से दलित मास का इन्वॉल्वमेंट नहीं, जिन लोगों के लिए बात हो रही है वो इन्वॉल्व नहीं। बट इसकी एक इंपॉर्टेंस ये रही कि इसने दलित्स के अंदर अवेयरनेस क्रिएट की, उनको एजुकेट किया, उनके अंदर किसी हद तक जो है एंटी कास्ट फीलिंग इसी चीज की वजह से डेवलप हुई, और एंटी कास्ट फीलिंग आगे जाते जाते एंटी हिंदू फीलिंग बन गई, जिसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। तो I hope आपको रिफॉर्मेटिव मूवमेंट समझ आ गया होगा। तो चलिए आगे चलते हैं और अगला मूवमेंट हम समझते हैं। अगला मूवमेंट कहता है ऑल्टरनेटिव मूवमेंट। ऑल्टरनेटिव मूवमेंट के अंदर यहां पे मैंने आपके सामने चार चीजें रखी हैं, उनके ऊपर एक एक करके हम डिस्कस करते हैं। पहली चीज सत्य शोधक समाज, ज्योतिबा फुले एंड सावित्रीबाई फुले। यहां पे ज्योतिबा फुले जो हैं काफी ज्यादा हम बोल सकते हैं अवेयर थे इन सारी चीजों के मामले में, और उन्होंने कहा कि ये जो वर्ण व्यवस्था बनाई गई है, ये जो कास्ट सिस्टम बनाया गया है, ये ब्राह्मण्स द्वारा बनाया गया है ताकि वो एक्सप्लॉइट कर सके लोअर कास्ट को। तो उन्होंने किसी भी तरीके से इसको मानने से मना कर दिया। यहां पे इन दोनों ने मिलके क्या किया, जो अनटचेबल्स माने जाते थे उनको पढ़ाना स्टार्ट किया, उनको एजुकेशन देना चालू किया। Savitribai Phule first female teacher of our India, ये क्या करती थी, ये पढ़ाने जाती थी, गर्ल चाइल्ड को पढ़ाने जाती थी, ठीक है, अनटचेबल्स को पढ़ाने जाती थी। तो जब ये रास्ते में से जाती थी पढ़ाने तो इन पे कूड़ा कचरा पत्थर वगैरह सब कुछ फेंका जाता था। तो ये अपने बैग के अंदर एक साड़ी लेके जाती थी, वहां पे जाते अपने साड़ी चेंज करते, फिर पढ़ाते, फिर वापस आ जाते।
ठीक। और एक दिन ऐसा इनके सामने इंसिडेंट बना कि किसी ने कुछ किया, इन्होंने खींच के तमाचा मारा और वो तमाचा मारने के बाद सब शांत। तो मतलब दोनों जो हैं हस्बैंड वाइफ, उनका काफी ज्यादा इन्वॉल्वमेंट रहा। इन्होंने यहां तक कि अपने घर के अंदर जो इनका वेल्थ था, पर्सनल वेल्थ था, वो भी अनटचेबल्स के लिए ओपन कर दिया, ठीक। इन्होंने सारी चीजें डेवलप करना स्टार्ट किया, बोला कि जिस भी तरीके से ये ब्राह्मण्स की डोमिनेशन है इसे खत्म किया जाना चाहिए। दूसरा हमारे सामने आता है self respect movement. Self respect movement ये कहता है, ये चीज कहां से चालू हुई? तमिलनाडु में। तमिलनाडु के अंदर ये एंटी ब्राह्मण मूवमेंट पहले चालू हुआ था, फिर धीरे धीरे ये एंटी हिंदू हो गया और इन्होंने किसी भी तरीके से हिंदुइज्म में मानने से मना कर दिया। इनका मानना था कि ये जो अपर कास्ट है ये क्या है, आर्यन, और जो लोअर कास्ट है, लोअर कास्ट नहीं लिखते हैं, इसको लिखते हैं अदर कास्ट, ठीक। जो अदर कास्ट है वो क्या है, Dravidians. So self respect movement का मानना यह था कि आर्यंस की ये रणनीति है कि किस तरीके से द्रविडियन कल्चर को दबाया जाए, किस तरीके से आर्यन कल्चर को जो है सुप्रीम बताया जाए। तो ये था सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट। फिर उसके बाद शुरू हुआ आदि धर्म मूवमेंट। आदि धर्म मूवमेंट क्या कहता है, तो ये कहां चालू हुआ, पंजाब एंड बंगाल में। ये हुआ लगभग लगभग इन नाइनटीन ट्वेंटीज, ये हुआ नाइनटीन ट्वेंटीज के अंदर। ये कहते थे कि जिस तरीके से अपर कास्ट के अंदर सारे लोग एक रिलीजन हैं, जैसे कि ये हिंदुइज्म में बिलोंग करते हैं, हम भी क्या है, एक कॉम है, we are we are a कॉम। कहने का मतलब यह है कि जिस तरीके से हिंदू एक रिलीजन है, मुस्लिम जो है वो एक रिलीजन को फॉलो करते हैं, तो उसी तरीके से हमारा भी एक रिलीजन है, हमारी एक सेपरेट आइडेंटिटी, हम हिंदुइज्म के अंडर नहीं आते। उसके बाद लास्ट मूवमेंट आता है आदि हिंदू मूवमेंट। इनका मानना भी सिमिलर था कि बाकी जो है ये, ये उत्तर प्रदेश में मूवमेंट चालू हुआ। इन्होंने कहा कि जो अपर कास्ट है ये आर्यंस हैं और हम जो है आर्यंस नहीं है, ये हम पे थोप रहे हैं।
ये अपना रिलीजन हमारे ऊपर थोप रहे हैं। तो ये रहा ऑल्टरनेटिव मूवमेंट। आई होप सारी चीजें यहां पे आपको क्लियर हुई होगी। अगले फेज की तरफ चलते हैं और अगला फेज समझते हैं। अगला फेज क्या कहता है? Alternative conversion movement. यहां रोल आता है भीमराव आंबेडकर का, डॉक्टर बी आर आंबेडकर। बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है हमारे कंट्री की। आज इनको गए हुए इतने साल हो गए, बट आज भी हम इनका रोल जो है वो अंडरमाइन नहीं कर सकते। ऐसा नहीं बोल सकते कि अगर ये नहीं होता तो काम चल जाते, ये नहीं होते तो काम चल जाते। रीजन समझिए, आज हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जिस भी तरीके से बना है उसके अंदर इनकी बहुत ज्यादा अहम भूमिका रही। इनकी जो पॉलिटिकल रोल रहे वो तो अलग है, बट ये सोसाइटी के अंदर भी काफी ज्यादा एक्टिव रहे। ठीक, ये खुद बिलोंग करते थे माहर कास्ट से। बचपन में एक इंसिडेंट बना कि इनके पास पैसे अच्छे खासे थे, पैसे में इनको कोई दिक्कत नहीं थी, तो इनके पास पैसे थे। ये एक रिक्शा में जाके बैठे, जो पैडल से चलती है रिक्शा, वहां जाके बोला कि मुझे वहां पे उतार दीजिए। तो फिर इनसे जाति पूछ ली गई, इन्होंने बताया कि मैं माहर कास्ट से बिलोंग करता हूं इस इस तरीके से। तो रिक्शा वाले ने इनको धमका के नीचे उतार दिया कि मेरी तुमने रिक्शा पॉल्यूट कर दी। इन्होंने कहा तेरे को मैं डबल पैसे देने को तैयार हूं, तीन गुना पैसे देने को तैयार हूं, तू मुझे ले चल। बट वो नहीं लेके गया। तब इनके मन पे ये चीज आघात पहुंची और इन्होंने ये चीज ठान ली कि ये जो अनटचेबिलिटी है इसे हमें रिमूव करना। इन्होंने पूरा अपना जीवन समर्पित कर दिया। All India schedule caste federation इन्होंने बनाई, उसी के साथ साथ इन्होंने लेबर पार्टी भी बनाई, बट वो इनका इतना ज्यादा सक्सेसफुल अटेम्प्ट नहीं रहा। समझने की कोशिश करिएगा, आज जब हम 2023 के अंदर इसको डिस्कस कर रहे हैं तो हम इसका रीजन समझ पाते हैं। प्री इंडिपेंडेंस एरा में उनके पास कोई पॉलिटिकल मेजोरिटी नहीं थी, वोट्स नहीं डल रहे थे इस तरीके से। पोस्ट इंडिपेंडेंस एरा में ये जो मूवमेंट है ये फला फूला। क्यों? क्योंकि one man one vote, universal adult franchise. आप अपर कास्ट से हो लोअर कास्ट से हो फर्क नहीं पड़ता, आपके पास एक वोट। ये लोग मेजोरिटी में थे। तो जो कंटेम्प्ररी मूवमेंट है उसमें हमने ज्यादा रोल देखा, वो ज्यादा सक्सेसफुल होते हुए देखे। इन्होंने अपना पूरा जीवन दे दिया, बट ये लास्ट में जाके इनको लगा कि जब तक हम हिंदुइज्म के अंदर हैं तब तक हम कुछ नहीं कर सकते। सो अर्ली 1950s के अंदर ही इन्होंने बुद्धिज्म एक्सेप्ट कर लिया।
बाकी लोगों के साथ इन्होंने बुद्धिज्म एक्सेप्ट कर लिया, कहा कि हम अब बुद्धिस्ट रिलीजन को जो है एक्सेप्ट करते हैं। तो ये वहां से बाहर निकल गए, हिंदुइज्म इन्होंने छोड़ दिया। तो ये हो गया अल्टरनेटिव कन्वर्जन मूवमेंट। आगे चलते हैं और लास्ट मूवमेंट को समझते हैं, लास्ट फेज को समझते हैं, that is contemporary Dalit movement. जैसा कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया, पोस्ट इंडिपेंडेंस एरा में क्या हुआ कि इनका रोल बढ़ गया, क्योंकि ये पॉलिटिकली मेजोरिटी में आ गए, इनके पास वोट्स थे। तो उसके अंदर सबसे पहला हमारे सामने आता है Dalit panther movement. Dalit panther movement जो है दो आइडियोलॉजी से प्रभावित था। सबसे पहले डॉक्टर भीमराव आंबेडकर की आइडियोलॉजी से, और दूसरा Black Panther movement of America, उससे यह प्रभावित था। आप जैसे नाम आपने सुना, सुना Black Panther movement of America, तो जो ब्लैक पैंथर मूवमेंट था अमेरिका का वो मिलिटेंट था इन नेचर, ये भी मिलिटेंट थे अपने नेचर में, आक्रामक थे अपने नेचर में। दूसरा हमारे सामने आता है काशीराम्स बहुजन समाज पार्टी। काशीराम जी और मायावती जी, बहुजन समाजवादी पार्टी जो आज हमारे सामने, उसकी जेनेसिस यहां से रखी गई। इन्होंने, इन्होंने दो आइडियोलॉजीज को फॉलो किया। सबसे पहले डॉक्टर भीमराव आंबेडकर और दूसरी आइडियोलॉजी रही ज्योतिबा फुले की। इनका इंपॉर्टेंट योगदान ये रहा, काशीराम जी का इंपॉर्टेंट योगदान ये रहा कि इन्होंने नॉर्थ इंडियन पॉलिटिक्स के हिसाब से उसको चेंज किया। जो जो इनोवेशंस चाहिए थी आइडियोलॉजी में ये लेके आए, और वो चेंजेस की वजह से ये चीज सक्सेसफुल रही। जितने भी कंटेम्प्ररी Dalit Movement है हम देख पा रहे हैं, इन्होंने जो है डॉक्टर भीमराव आंबेडकर की आइडियोलॉजी को जो है आगे जाके प्रपोगेट किया। और मैं अगर ये कहूं कि डॉक्टर भीमराव आंबेडकर की जो आइडियोलॉजी है, जो सोच है, विचार है, उनको अगर प्रैक्टिकल प्लेटफॉर्म मिला है तो वो पोस्ट इंडिपेंडेंस एरा में ही मिला है। और इस तरीके की पॉलिटिकल पार्टीज ने उन्हें क्या दिया है, एक प्रैक्टिकल प्लेटफॉर्म दिया। So this was all about the Dalit reforms, Dalit reform movements and protest and everything. सारी चीजें हमने इसके अंदर इंक्लूड कर ली। So I hope you like this video lecture. Please like, share and subscribe our YouTube channel, and thank you very much for watching.